बीजेपी अद्यक्षि जेपी नडडा कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। उन्होंने कहा कि तब यह ठीक है, हॉम आइसूलेशन में रहूंगा। उन्होंने कहा कि उनके संपर्क में आए लोग अपनी कोरोना चांच कराएं। डॉक्टर्स की साला पर हॉम आइसूलेशन में सभी दिशान दिरिशों का पालन कर रहा हूं। तो बीजेपी गरास्तिय अद्यक्षु जेपी नडडा कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं और उसके बाद उन्होंने संदेश भी जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि मैं ठीक हूँ, अभी हॉम आइसूलेशन में हूँ और जो लोग मेरे संपर्क में आए हैं, वो अपनी को किंद्र सरकार के एक क्रिशी कानूनों के खिलाव किसानों का अंदोलन चारी है। ने दिल्ली जैपुर हाईवे को जाम कर दिया जिससे आवा गमन बाधित हो गया आपको बता दें कि सरकार की तमाम कोशिशों के बावजूद किसान मान नहीं रहे हैं ऐसे में किसान और सरकार के बीच जो गतीरोद है वो भड़ता नजर आ रहा है वहीं पंजाग के उपमाने रिक्षक लकमिंदर सिंग जाकर ने रवीवार को कहा कि उन्होंने नए क्रिशी कानूनों के विरोध और किसानों के समर्थन में अपनी सेवा से इस्तिफा दे दिया है तो कुल मिला के जिस तरह का जो अभी हालात बने हुए जो सरकार और किसानों की बीच जो गतीरोध है वो बरकरार बना हुआ है यहां तक की वो भड़ता ही जा रहा है लगातार कई दौर की छे दौर की यह बातचीत हो चुकी है लेकिन जो नतीजा है वो सिफर रहा किसी प्रकार का कोई हल अभी तक नहीं निकल सका है और इस वज़े से जो राजिस्थान की किसान है उन्होंने भी दिल्ली और जैपुर और दिल्ली के जो हाईवे है उसको जाम कर दिया इस वज़े से बहुत से लोगों को जाम लोग हैं जो हाईवे से गुजरते हैं उनको भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है साथ ह जो दिल्ली में जो किसान बैठे हुए हैं, वहाँ पर भी लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और कोई बातचीत नहीं हो पा रही है और इस कबर पर हमारे साथ हमारी दिल्ली समवादाता प्रीत किरन जुड़ चुकी है, प्रीत जिस तरह से 6 दोर की ये बातचीत हो चुकी है उसके बाद भी जो नतीजा है, कहीं कोई नतीजा नहीं निकल पा रहा है बातचीत का, किसान अपनी मांग पर आड़े हैं और यहां दिल्ली हाइवे, जो दिल्ली और जैपुर हाइवे है, वो भी राजिस्तान के किसानों ने जाम कर दिया है अभी जो बातचीत है वो किस तरह से किस तरह किसान संगठन है अब उनका फाइनल जो किस तरह की बातचीत वो चाह रहा है आखिर क्या किरशी कानून खतम करने पर ही वो बात करेंगे किसान कर रहे हैं उनकी तरफ यह कानून है कि कानून उसको पूरी तरीके से ख़त ने किया जाना चाहिए उसको किसी के संसोडन की कोई पंजाइश नहीं है क्योंकि इस तरीके से लगातार किसान जिन चीजों का फिरोध कर रहे हैं कानून आया रहे हैं उसमें कई नगई पूरी तरीके से उद्योग पतियों को फायदा मिलेगा प्राइवट प्रियर्स आ जिसकान के अंदीश में हस्तक शेप करेंगे जमीन जिसकारीके से अधिक्राइन करने की बात की जा रहे है conscious farming के नाम से, तो कड़ी न कड़ी किसान पूरी परिकेशिस का विरोध कर रहे है, हाला कि आज ये देखने को मिला कि क्री मंद्री हमिश्या के गरपर कई मंद्रियों की प्याटक पी हुई, एहम साचा हुई इस प्याटक में उसके पाद, नरेन सिंग टोमर, जो कि केंद्रे क क्रिशी मंद्री है, उनकी आवाज पर भी, कापी किसान पहुंची है, उन्हों ने कर तुछी कान्स अन का तंमर्तन भी किया है, किसान में ही उनके आवाज भी, लेकिन बावजुद इसके, जो किसान धरना प्र'dरशन में उनकी तुरफ चाहा रहा है, कि कः तुबे, प्रिट किया और भी किसान लगातार किसानों को आना जारी है क्या किसानों के जथे अभी भी लगातार आ रहा है जिस तरह की खबरें आ रही है किसान संगठन जादा से जादा संगठन में लगाता जो दे जा रहे हैं पेले कुछ संगठन हर्याना के इसमें शामिल हुए थे लेकिन अब हर्याना के किसान भी इसमें बहुत जादा संगठन में शामिल हुए राजस्थान के किसान जिस तरह के से आप परचण के हिस्सा ले किया जाएगा अब तक बहुत जादा जान से प्रभावित नहीं देखे जा रहे थे वह पूरी दरीके से फ्लाक किया जाएगा अब तक गुड़गाओं का जो इलाका है हर्याना से दिल्ली आना बेहत मुश्किल हो गया था तो कुल्मिला के प्रीत ये जो अभी गती रोध है जिस तरह से गती रोध बना हुआ है ये खतम नहीं हो रहा है बहुत बहुत शुक्रिया अस पूरी जानकारी के लिए तो ये थी हमारी दिल्ली संबाद आता प्रीत किरन जो बता रही थी कि अब जो आने वाले समय में दिल् झाल झाल